आज मैं आप से एक बात पूछता हूँ क्या आप संतुष्ट हैं अपनी जॉब से या अपनी बिजनिस ग्रोथ से ज्यादा तर लोगों का जवाब होता है नहीं उसका कारण सभी के लिए एक जैसा ही है अच्छी जॉब का ना होना, कम सैलरी या फिर बढ़ती महंगाई ऐसा क्या है जो इन सभी प्रॉब्लम्स के बावजूद आपको आगे बढ़ने में मदद कर सके आविक्स साइंसेज इंडिया प्राइविट लिमिटेड आविक्स साइंसेज आज पूरे भारत में तेजी से रोजगार के नए अवसर उपलब्द करवा कर लोगों को आत्म निर्भर बनाने में महत्वपूर्ण योगदान दे रही है आविक्स साइंसेज की शुरुवात भारत में उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले से ममता चौधरी क्वम मिस्टर सुशील कुमार के द्वारा हुई है जहां आविक्स साइंसेज उच्च गुनवत्ता वाले आयरुवेदिक तथा हरबल उत्पादों की विशाल रेंज सेल्फ मैनुफाक्चरिंग यूनिट से रिसेर्च एंड डेवलप्मेंट के बाद आप तक उपलप्त करवाती है आविक्स साइंसेज के उत्पादों के पास वो सभी सर्टिफिकेट्स हैं जो उनकी उच्च गुनवत्ता को प्रमानित करते हैं आविक्स साइंसेज, हेल्थ केर, पोर्सनल केर, ब्यूटी केर, होम केर, अग्रिकेर तथा FMCG प्रॉडक्स आप सभी के लिए उपलप्त करवाता है आविक्स साइंसेज, पूर्ण तहा भारत सरकार द्वारा प्रस्तुत, डायरेक्स सेलिंग गाइडलाइन के अनुसार कार्य कर रही एक प्रॉडक्ट बेस डायरेक्स सेलिंग कमपनी है जहां आप अपना फ्री रेजिस्ट्रेशन करवा कर आविक्स साइंसेज के इंडिपेंडेंट डिस्ट्रिब्यूटर बन जाते हैं तथा यहां आपको एक रेजिस्टर्ड आईडी नंबर मिल जाता है जिसे आप धाई हजार पीवी तथा पांच हजार पीवी के प्रॉडक्स पर्चेस करके अपनी रेजिस्टर्ड आईडी को एक्टिवेट करवा कर आविक्स साइंसेज की शानदार बिजनस ओपर्चूनिटी का लाब उठा सकते हैं पहली आए रीटेल प्रॉफिट जब भी आप अविक्स साइंसेज द्वारा प्रस्तुत उत्पादों को खरीदते हैं तो सभी उत्पादों की MRP तथा DP याने डिसकाउंट प्राइस होती है इसी MRP तथा डिसकाउंट प्राइस के बीच का जो अंतर होता है वो रीटेल प्रॉफिट कहलाता है यहां आपको 5 प्रतीशत से 40 प्रतीशत तक का डिसकाउंट प्राप्त होता है मान लीजिए यहां एक उत्पाद की MRP 500 रुपए है तथा उसका डिसकाउंट प्राइस 3.500 रुपए है बिजनस मैचिंग इंसेंटिव के रूप में आपको यहां दूसरी आई प्राप्त होती है जहां आपको अपनी दो टीम बनानी होती है तथा उसके द्वारा प्रॉडक्स खरीदने पर जो PV जनरेट होते हैं उनकी मैचिंग का 10 प्रतीशत आपको बिजनस मैचिंग इंसेंटिव के रूप में प्राप्त होता है बिजनस मैचिंग इंसेंटिव की 1 is to 1 के रेशियो में गणना की जाती है यहां यदि आप धाई हजार पीवी से अपनी ID अक्टिवेट करवाते हैं तो 5,000 रुपए प्रती दिन तक का बिजनस मैचिंग इंसेंटिव प्राप्त कर सकते हैं तथा 5,000 पीवी से अपनी ID अक्टिवेट करवाते हैं तो 5,000 रुपए प्रती दिन तक का बिजनस मैचिंग इंसेंटिव प्राप्त कर सकते हैं मान लीजिए आपकी A टीम में पहले दिन 5000 PV तथा B टीम में 5000 PV होते हैं तो 10 प्रतीशत मैच्ट PV के अनुसार आपको 500 रुपए की आय होती है दूसरे दिन आपकी A टीम में 15,000 PV होते हैं तथा B टीम में 10,000 PV होते हैं तो यहाँ 10,000 PV मैच होते हैं तो 10,000 PV का 10 प्रतीशत यानी 1,000 रुपए की आय प्राप्त होती है Balance PV को Next Closing के लिए Forward कर दिया जाता है यहाँ आप 2,000 रुपए के अनुसार प्रतिमाह 75,000 रुपए का Business Matching Incentive प्राप्त कर सकते हैं तथा 5,000 रुपए के अनुसार प्रतिमाह 1,500,000 का Business Matching Incentive प्राप्त कर सकते हैं तीसरी आए है Milestone Incentive जिसके अंतरगत कमपनी ने आप सभी के लिए विभिन Milestone यानी Targets बनाए हैं जिसे यदि आप पूरा करते हैं तो प्रतेक Milestone Achievement पर आपको कमपनी द्वारा Rank के साथ फंड तथा House Fund के रूप में Domestic तथा अंतर राश्ट्रियटूर, लग्शुरी कार, बंगलो तथा करोडों की आय अरजित करने का शांदार मौका प्रदान करती है यहां First Milestone पर यदि आप 15,000 PV की माचिंग करते हैं तो 1500 रुपए का माचिंग इंसेंटिव और 1800 रुपए के माचिंग इंसेंटिव के साथ Consultant Rank को अचिंग करते हैं यहां आपको कुल 3300 रुपए की आय प्राप्थ होती है Second Milestone पर यदि आप 30,000 PV की माचिंग करते हैं तो 3000 रुपए का माचिंग इंसेंटिव और 3600 रुपए के माचिंग इंसेंटिव के साथ Senior Consultant Rank को अचिंग करते हैं यहां आपको कुल 6600 रुपए की आय प्राप्थ होती है Third Milestone पर यदि आप 60,000 PV की माचिंग करते हैं तो 6000 रुपए का माचिंग इंसेंटिव और 7200 रुपए के माचिंग इंसेंटिव के साथ Manager Rank को अचिंग करते हैं यहां आपको कुल 13200 रुपए की आय के साथ Manager Conference में हिस्सा लेने का मौका प्राप्थ होता है Fourth Milestone पर यदि आप 120,000 PV की माचिंग करते हैं तो 12,000 रुपए का माचिंग इंसेंटिव और 14,400 रुपए के माचिंग इंसेंटिव के साथ Senior Manager Rank को अचिंग करते हैं यहां आपको कुल 26,400 रुपए की आय प्राप्थ होती है Fifth Milestone पर यदि आप 240,000 PV की माचिंग करते हैं तो 24,000 रुपए का माचिंग इंसेंटिव और 26,000 रुपए के माइल स्टोन इंसेंटिव के साथ Director Rank को अचिव करते हैं यहां आपको कुल 50,000 रुपए की आय के साथ One Night, Two Days का LDP प्रोग्राम कमपनी द्वारा प्रदान किया जाता है Sixth Milestone पर यदि आप 6,000 रुपए की माचिंग करते हैं तो 60,000 रुपए का माचिंग इंसेंटिव और 70,000 रुपए के माइल स्टोन इंसेंटिव के साथ Silver Director Rank को अचीव करते हैं यहां आपको कुल 1,30,000 रुपए की आय के साथ Three Nights, Four Days का Hill Station टूर कमपनी द्वारा प्रदान किया जाता है 7th milestone पर यदि आप 12,000,000 पीवी की माचिंग करते हैं तो 1,20,000 रुपए का माचिंग इंसेंटिव और 1,15,000 रुपए के माइल स्टोन इंसेंटिव के साथ Gold Director Rank को अचीव करते हैं यहां आपको कुल 2,35,000 रुपए की आय के साथ कमपनी 25,000 रुपए लाप्टॉप के लिए reward के रूप में प्रदान करती है इसी प्रकार 8 milestone पर यदि आप 24,000,000 पीवी की मैचिंग करते हैं तो 2,40,000 रुपए का मैचिंग इंसेंटिव और 2,45,000 रुपए के माइल स्टोन इंसेंटिव के साथ सफायर रैंग को अचीव करते हैं तो यहां आपको कुल 4,85,000 रुपए की आय के साथ 3 nights and 4 days का गोवा ठूर कमपनी द्वारा प्रदान किया जाता है 9th milestone पर यदि आप 48,000,000 पीवी की मैचिंग करते हैं तो 4,80,000 रुपए का मैचिंग इंसेंटिव और 1,80,000 रुपए के माइल स्टोन इंसेंटिव के साथ डाइमंड रैंग को अचीव करते हैं यहां आपको कुल 6,60,000 रुपए की आय के साथ 3,00,000 रुपए का कार फंड भी प्राप्त होता है यहां आप डाइमंड कॉन्फरेंस के लिए भी क्वालिफाइ कर जाते हैं इसी प्रकार जब आप अपनी टीम के साथ 21 माइल स्टोन भी अचीव करते हैं तो ब्रैंड अंबसेडर की रैंग के साथ 3,00,000 से लेकर 50,00,000 तक के 9 कार फंड एक करोड से लेकर 10 करोड तक के 3 हाउस फंड, 14 टूर और ट्रैवल फंड वो पॉफोर्फोर्मेंस रिवार्ड के साथ करोडों रुपए की आई यहां से अरजित कर सकते हैं जिसे दी गई टेबल के अनुसार समझा जा सकता है अगली आई के रूप में आपको बिजनस डेवलप्मेंट इंसेंटिव प्राप्त होता है आपके पांचवे लेवल तक की डाइरेक्ट टीम के मैचिंग इंसेंटिव का अप्टू 50% यानि प्रत्येक लेवल से 10% आपको Business Development Incentive के रूप में प्राप्त होता है अगर आप A को Direct Sponsor करते हैं तो ये आपका पहला लेवल हुआ A, B को Direct Sponsor करता है तो ये आपका दूसरा लेवल हुआ इसी प्रकार C, तीसरा, D, चौथा, तथा E, पांचवा लेवल हुआ ये आई प्राप्त करने के लिए प्रत्येक क्लोजिंग में 500 बीवी की सेल्फ परचेस करना अनिवारिय है मान लीजिए आपकी पांच लेवल की Direct Team A, B, C, D और E है यहाँ प्रत्येक एक लाक रुपे की आई अर्जित करता है तो प्रत्येक लेवल से आपको Direct Team के Matching Incentive का 10 प्रतीशत Business Development Incentive प्राप्त होता है तो प्रत्येक लेवल से 10,000 रुपे की आई होती है तो यहाँ आपको 5 लेवल से कुल 50,000 रुपे का Business Development Incentive प्राप्त होता है तो इस प्रकार आप यहां केवल एक ही टीम से लाखों की आय अरजित कर सकते हैं अगली आय के रूप में आपको Self-Purchase Incentive प्राप्त होता है जिसको प्राप्त करने के लिए प्रतिमाँ 500 BV की Self-Purchase सिंगल तथा Multiple Bill पर करना अनिवारिय है 500 BV की Self-Purchase से आपको एक SPI Point प्राप्त होता है जहां कमपनी अपने Monthly Total BV Turnover का 5 प्रतिशत Self-Purchase Incentive Achievers में उनके द्वारा अरजित Self-Purchase Incentive Points के अनुसार डिस्टिब्यूट कर देती है जिसे दिये गए फॉर्मुले के अनुसार कैल्कुलेट किया जाता है अगली आय के रूप में आपको Successive Incentive प्राप्त होता है जहां कमपनी अपने Monthly Total BV Turnover का 10 प्रतिशत Successive Incentive के रूप में निकालती है जिसे Successive Incentive Achievers में उनके द्वारा अरजित पॉइंट्स के अनुसार डिस्टिब्यूट कर दिया जाता है जिसे प्राप्त करने के लिए आपकी दोनों टीम से कम से कम दो डारेक्ट स्पॉंसर होने अनिवारी है यदि उनके द्वारा 500 BV की सेल्फ परचेस की जाती है तो यहां 500 BV की मैचिंग पर आपको एक Successive Incentive प्राप्त होता है Successive Incentive को दिये गए फॉर्मुले के अनुसार कैलकुलेट किया जाता है मान लीजिए यहां कमपनी का मंतली BV टरनोवर होता है 20 लाक BV तथा टोटल Successive Incentive पॉइंट होते हैं 2000 तो यहां एक Successive Incentive पॉइंट की वैल्यू हुई 100 रुपए तो आप यहां अधिक्तम 500 Successive Incentive पॉइंट्स की आई एक क्लोजिंग में अर्जित कर सकते हैं इस प्रकार 500 Successive Incentive पॉइंट्स के अनुसार आपको 50,000 रुपए Successive Incentive प्राप्त होता है Successive Incentive के बाद कमपनी आपको Manager Club Incentive प्रदान करती है जहां कमपनी अपने Monthly Total BV Turnover का 21 प्रतीशत Manager Incentive के रूप में निकालती है जिसे Manager Club Incentive Achievers में उनके द्वारा अर्जित पॉइंट्स के अनुसार डिस्ट्रिब्यूट कर दिया जाता है इस आई को प्राप्त करने के लिए एक क्लोजिंग में कम से कम 5000 BV के मैचिंग अनिवारिय है 5000 BV के मैचिंग पर आपको एक MCI पॉइंट प्राप्त होता है जिसे दिये गए फॉर्मुले के अनुसार कैल्कुलेट किया जाता है आप यहां अधिक तम 500 MCI पॉइंट्स की आई एक क्लोजिंग में अरजित कर सकते हैं मेंटोर्शिप इंसेंटिव आपके द्वारा किये गए डाइरिक्ट रेफ्रिल के मैनेजर क्लब इंसेंटिव का 18 प्रतिशत आपको मेंटोर्शिप इंसेंटिव के रूप में प्राप्त होता है मान लीजिए आपकी डारिक्ट टीम्स A, B, C तथा D एक क्लोजिंग में क्रमशह 50,000, 1,00, 2,00, तथा 5,00, का मैनेजर क्लब इंसेंटिव अरजित करती हैं तो उनके द्वारा कुल 6,00, का MCI अरजित किया गया उसका 18 प्रतिशत यानि 1,08,000 रुपए आप मेंटोर्शिप इंसेंटिव के रूप में प्राप्त करते हैं इस आई को प्राप्त करने के लिए प्रत्ते क्लोजिंग में 500 बीवी की सेल्फ परचेस करना अनिवारी है सूपर क्लब इंसेंटिव के रूप में कमपनी आपको अगली आई प्रदान करती है यहां कमपनी अपने टोटल मंतली बीवी टरनोवर का 5 प्रतिशत सूपर क्लब इंसेंटिव के रूप में निकालती है जिसे सूपर क्लब इंसेंटिव अचीवर्स में डिस्टिब्यूट कर दिया जाता है इस आई को क्वालिफाई करने के लिए किसी भी एक क्लोजिंग में 25,000 बीवी की मैचिंग करना अनिवारी है सूपर क्लब इंसेंटिव को दिये गए फॉर्मुले के अनुसार कैल्कुलेट किया जाता है यहां से आप अनलिमिटेड सूपर क्लब इंसेंटिव अर्न कर सकते हैं लाइफस्टाइल इंसेंटिव के रूप में आपको अगली आयप राप्त होती है जहां कमपनी अपने मन्थली टोटल बीवी टर्नोवर का साथ प्रतीशत लाइफस्टाइल इंसेंटिव के रूप में निकालती है जिसे लाइफस्टाइल इंसेंटिव अचीवर्स में उनके द्वारा अर्जित पॉइंट्स के अनुसार डिस्टिब्यूट कर दिया जाता है इस आय को प्राप्त करने के लिए एक क्लोजिंग में कम से कम 50,000 बीवी की मैचिंग अनिवारिय है पचास हजार बीवी की मैचिंग पर आपको एक लाइफस्टाइल इंसेंटिव पॉइंट प्राप्त होता है जिसे दिये गए फॉर्मुले के अनुसार कैल्कुलेट किया जाता है यहां से आप अनलिमिटेड लाइफस्टाइल इंसेंटिव अर्न कर सकते हैं अमेजिंग रॉयल इंसेंटिव के रूप में आपको अगली आई प्राप्त होती है जहां कमपनी अपने मंथली टोटल बीवी टरनोवर का साथ प्रतीशत अमेजिंग रॉयल इंसेंटिव के रूप में निकालती है जिसे Amazing Royal Incentive Achievers में उनके द्वारा अरजित पॉइंट्स के अनुसार डिस्टिब्यूट कर दिया जाता है इस आई को प्राप्त करने के लिए एक क्लोजिंग में कम से कम धाई लाख बीवी की मैचिंग अनिवारिय है धाई लाख बीवी की मैचिंग पर आपको एक Amazing Royal Incentive पॉइंट प्राप्त होता है जिसे दिये गए फॉर्मुले के अनुसार कैलकुलेट किया जाता है यहाँ से आप Unlimited Amazing Royal Incentive अर्न कर सकते हैं Lifetime Royalty Incentive के रूप में आपको अगली आई प्राप्त होती है यहाँ कमपनी अपने टोटल मंतली बीवी टरनोवर का दो प्रतीशत Lifetime Royalty Incentive के रूप में निकालती है जिसे Lifetime Royalty Incentive Achievers में डिस्ट्रिब्यूट कर दिया जाता है इस आई को क्वालिफाई करने के लिए Accumulative 25 लाख बीवी की मैचिंग करना अनिवारिय है Lifetime Royalty Incentive को दिये गए फॉर्मिले के अनुसार कैलकुलेट किया जाता है जहाँ कमपनी अपने Annual Total बीवी टरनोवर का दो प्रतीशत आईविक सुप्रीम इंसेंटिव के रूप में निकालती है जिसे आईविक सुप्रीम इंसेंटिव अचीवर्स में उनके द्वारा अरजित पॉइंट्स के अनुसार डिस्रिब्यूट कर दिया जाता है जब आप एक ASI पॉइंट अरजित कर लेते हैं तो आप आईविक सुप्रीम इंसेंटिव को क्वालिफाई कर जाते हैं पॉइंट्स की कैलकुलेशन दी गई टेबल के अनुसार की जाती है तो दोस्तों हम आपको विश्वास दिलाते हैं कि आप यहां से अपने सभी सपनों को शत प्रतीशत पूरा कर सकते हैं तो बिलकुल विलम मत करिये आज ही अपना ओनलाइन रेजिस्ट्रेशन करवा कर आविक साइन्सिस की इस आर्थिक ग्रांती का हिस्सा बनिये जै भारत जै आविक साइन्सिस